दोस्तों अगर आपको भी आज भारत की बल्लेवाजी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कॉमेंट बॉक्स में जिस प्रकार से महिंदर सिंध धौनी ने अंत में आकर 14-97 रंड धाल कर भारत के स्कोर को 351 पार पहुंचा दिया उस पर MSD बेस लिखना कॉमेंट बॉक्स में बनता है हम आपको बता रहें के कैसे आज भारतिय टीम ने सांदार वल्लेवाजी की और उस्टिय अखलाब बल्लकप के एहम मैच में निर्दारित 50 उब्रों में 352 रंड जैसा बड़ा इसको खड़ा कर दिया इसमें यहां सिखर धवन ने सरवादिक 117 रंड की पारी खेली वहीं रोहिच 57, कप्तान कोहली, 82, हार्दिक पांडिया तेशतर रार, 48 रंड, महिंदर सिंग धोनी ने अंत में 277 रंड और केल राहुल ने अंत की 3 गैन्दों पर 11 ठोक डाले इन रनों की बदोलत भारती टीम ने निर्धार 50 ओवरों में 352 रंजे सा बड़ा स्कोर खड़ा किया और उस्टेलिया के सभी गेनवाजों की जमकर धनाई कर दी सिखर धवन के सतक की 4 तरफ तारीफ हो रही है लेकिन कप्तान बिराट कोहली और हार्दिक पांडिया ने जो पारी खेली उसकी भी तारीफ होनी चाहिए क्योंकि इन दोनों ने जब सिखर धवन और रोही सर्मा आउट होके उसके बाद पारी को बनाये रखा और पारी को 300 पे पार लेके और अंत में महिंदर सिंग धौनी ने जो तेज तर्रार 27 रंठ होके उसने तो टीम इंडिया को 300 के पार पहुँचा दिया आज भारती टीम जीते इसके लिए कॉमेंट बॉक्स में All the best टीम इंडिया लिखना बिलकुल ना भूलें और महिंदर सिंग धौनी की तेज तर्रार पारी पर एक कॉमेंट तो बनता ही है और टीम इंडिया की सांदार बल्ले बाजी पर लाइक करना बिलकुल ना भूलें